नमस्कार, जनता टीवी देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं अंजलि भंडारी और चलिए रुक करेंगे खबरों की ओर। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने सीएम आवास में भारत रत्न पंडित गोविंद बल्लभ पंत की जयंती के अवसर पर उनके चित्र पर श्रद्धा सुमन अर्पित कर श्रद्धांजलि दी। इस दौरान उन्होंने कहा कि पंडित गोविंद बल्लभ पंत महान स्वतंत्रता संग्राम सेनानी, देशभक्त, समाजसेवी और कुशल प्रशासक थे। उन्होंने हिंदी को राजभाषा के रूप में प्रतिष्ठित कराने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। उधर Uttarakhand में आगामी निकाय चुनाव, पंचायत चुनाव और केदारनाथ उपचुनाव की तैयारियों को लेकर देहरादून में कांग्रेस समन्वय समिति की बैठक हुई, जिसकी अध्यक्षता कांग्रेस प्रभारी सुरेंद्र शर्मा ने की। बैठक में कई मुद्दों पर चर्चा की गई। वहीं बैठक के बाद कांग्रेस के प्रतिनिधिमंडल ने राजभवन में राज्यपाल गुरमीत सिंह को ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में कांग्रेस ने प्रदेश की कानून व्यवस्था पर चिंता जाहिर की।
माननीय हरीश रावत जी, आदरणीय प्रीतम सिंह जी, हमारे सह प्रभारी साहब और विक्रम भाई और ज्योति रौतेला जी जो हमारी हैं महिला कांग्रेस के अध्यक्ष, यूथ कांग्रेस के अध्यक्ष, NHY के अध्यक्ष हरक सिंह जी, सभी वरिष्ठजन वहाँ थे और बिगड़ती हुई कानून व्यवस्था को लेकर चिंता व्यक्त की गई, जिसमें खासकर महिलाओं के ऊपर जो अपराध बने हैं और हम पहले नंबर पर आए हैं। और उसमें एक जो पहलू सबसे मजबूत था वो ये है कि एक तो ISBT में जो घटना घटी और माइनर के साथ जो हो रहा है, साथ में चंपावत वाले घटना से कोई सबक सरकार ने नहीं लिया, मेरा ऐसा मानना है। एक कमज़ोर केस के चलते हुए मंडल अध्यक्ष जो है जमानत पे बाहर हुए और सल्ट के केस में भी ये देखने को आया, जो माइनर के संग जो कुछ भी हुआ, जो आप लोगों ने दिखाया सुनाया, उसका मेडिकल 7वें दिन में हुआ। और जो मेडिकल टर्म्स को जानते हैं वो जानते हैं कि 7 दिन के बाद अगर किसी के का मेडिकल होगा किसी बच्ची का, तो उसके क्या परिणाम आएंगे, क्या उसका मेडिकल रिपोर्ट्स कहेंगी, आप सब समझते हैं। तो उस बिना पर आज वो भी जो है जमानत पे बाहर आ गया है। तो ये संगठित अपराध है। अगर अंकिता के अपराधी को, VIP को पकड़ लिया होता, कमरे को VIP ना बताया होता और सबूतों के संग छेड़छाड़ नहीं हुई होती, तो शायद आज कार्यकर्ताओं का और जो इनके प्रभाव, जो संगठन के लोग हैं, उनकी हिम्मत नहीं होती वो ऐसे अपराध करें।
उधर आय से अधिक संपत्ति मामले में घिरे Uttarakhand के कैबिनेट मंत्री गणेश जोशी का बयान पहली बार सामने आया। आपको बता दें कि मंत्री गणेश जोशी ने कहा कि इसका पूरा विवरण उन्होंने मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी को दे दिया है और वहीं गणेश जोशी को अब बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट का साथ मिल गया है।
बता दें आपको कि महेंद्र भट्ट ने गणेश जोशी के इस बयान पर कहा है कि इस राज्य में अनेकों बार राजनीतिक क्षेत्र में काम करने वाले लोगों के ऊपर गलत आरोप लगते हैं और उन्हें झेलने भी पड़ते हैं।
इस राज्य के अंदर राजनीतिक क्षेत्र में काम करने वाले लोगों के लिए अनावश्यक आरोप अनेकों बार मिलते भी हैं, देखने पड़ते हैं, झेलने भी पड़ते हैं। और क्योंकि सरकार जब जांच करती है तो दूध का दूध पानी का पानी होता है। जांच पर सबको विश्वास रखना चाहिए और इस प्रकार की अनर्गल बयानबाजियों का कोई राजनीतिक अर्थ निकलता नहीं है।
उधर Uttarakhand कांग्रेस सह प्रभारी सुरेंद्र शर्मा देहरादून पहुंचे, जहां पर उनका जोरदार स्वागत किया गया और इस दौरान सह प्रभारी सुरेंद्र शर्मा ने कहा कि ये बैठक Uttarakhand की बिगड़ती कानून व्यवस्था पर है, जिसमें कि सत्तारूढ़ दल के नेताओं का हाथ है। आगे उन्होंने निकाय चुनाव और केदारनाथ उपचुनाव की रणनीति पर भी इस बैठक में चर्चा की होगी और साथ ही साथ कांग्रेस को कैसे मजबूत किया जाए इस पर सभी नेताओं से बातचीत होगी।
पॉलिटिकल एजेंडेज हैं हमारे, अभी निकाय के चुनाव होने वाले हैं, पंचायत के चुनाव सामने हैं, बाई इलेक्शन है केदारनाथ का और हमको उसके लिए प्रभारियों की नियुक्तियां करनी है और भी बहुत सारे ऐसे एजेंडे हैं जिस पे पार्टी स्तर पर डिस्कशन होना है। और जो सीनियर लीडर्स की एक 17 लोगों की एक कमेटी जो बनाई गई है हाईकमान के द्वारा, उसकी आज एक बैठक है जिसमें प्रतिभाग करने के लिए आदरणीय शर्मा जी हमारे बीच में उपस्थित हैं, जो हमारे सह प्रभारी हैं।
उधर Uttarakhand के राजनीतिक इतिहास में कभी बीजेपी तो कभी कांग्रेस सत्ता पर काबिज रही है, लेकिन राज्य गठन में बेहद महत्वपूर्ण योगदान देने वाला क्षेत्रीय दल यूकेडी कभी भी अपनी सरकार Uttarakhand में नहीं बना पाई। आपको बता दें कि हालांकि 2027 के विधानसभा चुनावों के लिए Uttarakhand क्रांति दल वाकई में दरअसल क्रांति लाने के मूड से नजर आ रहा है। और अब आपको ये भी बता दें कि यूकेडी के केंद्रीय महामंत्री संगठन कर्नल सुनील कोटनाला का कहना यह है कि इस बार विधानसभा चुनाव के लिए पार्टी के सभी कार्यकर्ताओं को ग्राउंड लेवल पर जाकर यूकेडी की विचारधाराओं को जनता तक पहुंचाने के लिए प्रेरित किया जाएगा।
देखिए, एक बात तो ये सच है कि इमोशनली जो हैं लोग पूरे हमारे साथ जुड़े हुए हैं, मगर क्योंकि आज तक उनको ये अल्टरनेटिव नहीं मिल रहा था कि वो Uttarakhand क्रांति दल को वोट कर सके, क्योंकि कुछ हमारी कमजोरी थी, कुछ हम उन तक नहीं पहुंच सके। मगर अब 2027 में अगर हम सरकार बनाने जा रहे हैं तो उसके लिए हम बिल्कुल ग्राउंड लेवल से अब अपना कार्यक्रम शुरू करेंगे। कार्यकर्ता जो हमारे पुराने हैं उनको फिर से मनोबल उनका बढ़ाएंगे, उनको जागृत करेंगे, घर घर जाके लोगों को अपने साथ जोड़ेंगे, संगठन बनाएंगे, बिल्कुल ग्राउंड लेवल से हम संगठन ऊपर की तरफ इसको ले जाएंगे और बहुत ही डेमोक्रेटिक तरीके से जो है पार्टी अब जो है एक तरीके से चलने लगी है। तो संगठन जब मजबूत हो जाएगा और हमारे कार्यकर्ताओं में एक नया जोश आ जाएगा तो मुझे विश्वास है कि आने वाले समय में 2027 में हम सरकार जरूर बनाएंगे।
उधर विश्व प्रसिद्ध दरगाह पिरान कलियर के उर्स को लेकर दरअसल प्रशासन ने सख्त कदम उठाए हैं। ज्वाइंट मजिस्ट्रेट आशीष मिश्रा ने कलियर मेले की तैयारी को लेकर तहसील परिसर में सभी विभागों की बैठक बुलाई थी, जिसमें कि ज्वाइंट मजिस्ट्रेट ने सभी विभागीय अधिकारियों को जल्द से जल्द कलियर में व्यवस्थाएं दुरुस्त करने के निर्देश दिए।
कलियर मेले का आगाज़ हो चुका है और प्रशासन की तरफ से पूरी तरीके से तत्परता के साथ सारी व्यवस्थाओं को चुस्त दुरुस्त करके मेले का सफल संपादन करने हेतु आज मेले का आगाज़ किया गया। इसमें जो है संबंधित जितने भी विभाग थे, आपका परिवहन विभाग हो गया, नगर निगम के जो अधिकारी हैं और नगर पंचायत कलियर और उसके अलावा जो है दरगाह के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं, प्रबंधक मैडम और वक्फ के रिप्रेजेंटेटिव हैं और बाकी अन्य विभागों के अधिकारी जैसे कि जल निगम, PWD, MPCL, सभी अधिकारियों को बुला के मीटिंग किया गया और दिशा निर्देश दिए गए, जैसे कि नहर पटरी के अलोंग जो है झाड़ी कटान।
वहीं उधर आपको बता दें कि हाल ही में आबकारी आयुक्त की जिम्मेदारी मिली हरिचंद सेमवाल ने कहा है कि अपनी पहली प्राथमिकता उनकी निर्धारित राजस्व के लक्ष्य को पूरा करना है। साथ ही जो अवैध शराब की बिक्री हो रही है उस पर पूरी तरह से अंकुश लगे, इसके दिशा निर्देश दिए गए हैं। वहीं गढ़वाल और कुमाऊं रीजन के वरिष्ठ अधिकारियों को इस पर पहली नजर जो है वो रखने के लिए अतिरिक्त कर्मचारी भी दिए गए हैं ताकि कड़ी निगरानी रखी जा सके। बता दें कि राज्य सरकार ने 4000 करोड़ से ज्यादा राजस्व प्राप्ति का लक्ष्य रखा है, जबकि अभी तक केवल 2000 करोड़ भी प्राप्त नहीं हो पाया।
आबकारी विभाग की जिम्मेदारी संभालने के बाद हमारी पहली प्राथमिकता ये है कि जो पॉलिसी में हमारे राज्य सरकार ने लक्ष्य निर्धारित किए हैं उस लक्ष्य को हम प्राप्त कर सकें। उसके लिए जहां बैकलॉग चल रहा है, जिन जिन मदों में हमारी रिकवरी उस हिसाब से नहीं हो रही जिस अनुपात में होनी चाहिए, तो उसके लिए रिकवरी की जिम्मेदारी सभी जिला आबकारी अधिकारियों को दी गई है और इन्हें ये लक्ष्य दिया गया है कि समय रहते इसको जमा कराएं। जहाँ तक अवैध शराब के संबंध में है या इलीगल देसी मदिरा है या जो कच्ची शराब आती है उसके बारे में है या अन्य राज्यों से जो हमारे पास शराब आ रही है बिना किसी लीगल प्रक्रिया पूरी करे हुए, उसके संबंध में वरिष्ठ अधिकारियों को हमने जिम्मेदारी दी है।
वहीं इन दिनों केदार घाटी के ग्रामीण इलाकों में बाहरी लोगों के प्रवेश को लेकर लगाए गए साइन बोर्ड सुर्खियों में है। ग्रामीणों ने बाहरी लोगों को चेतावनी दी है कि अगर वे गांव में प्रवेश करेंगे तो उन्हें 5000 का अर्थदंड लगाने के साथ ही कानूनी कार्रवाई की जाएगी। हालांकि चेतावनी भरे साइन बोर्ड लगने के बाद पुलिस भी हरकत में आ गई है। मामले को लेकर प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट का कहना है कि पिछले दिनों देवभूमि के अंदर कुछ शरारती तत्वों के जरिए इस तरह की घटना को अंजाम दिया जा रहा था, जिसको देखते हुए ग्रामीणों ने अपनी सुरक्षा के लिए इस तरह के बोर्ड गांव के बाहर लगाए हैं।
कि पिछले दिनों देवभूमि के अंदर कुछ षड्यंत्रकारी तत्व इस प्रकार की घटनाओं को अंजाम दे रहे थे, उससे भय का वातावरण बनना स्वाभाविक था। चाहे नंदानगर की घटना रही हो, चाहे रुद्रप्रयाग घटना रही हो, बीच में टिहरी चक्रोता की घटनाएं रही हो, एक आक्रोश समाज में देखने को मिला। और हर ग्राम सभा को अधिकार है कि अपने यहाँ बाहरी तत्वों को आने से रोकने के लिए, गांव की सुरक्षा के लिए वो अपने कोई न कोई नीति और लागू कर सकती है। ये ठीक है कि उसमें शब्दावली क्या प्रयोग की जाए, इसलिए हमने आग्रह किया कि बाहरी तत्व शब्द जोड़ा जा सकता है। और जिस व्यक्ति की पहचान नहीं, पहाड़ तो बहुत शांत प्रिय क्षेत्र है और गांव में कौन आ रहा कौन जा रहा है उसको गांव का हर व्यक्ति समझता पहचानता भी है। लेकिन पिछले दिनों इस प्रकार की आपराधिक घटनाएं जो बढ़ी हैं, उससे एक प्रकार का मैं कहता हूँ जनता में जागरण खड़ा हुआ है और जनता अपने गांव को सुरक्षा के दृष्टिकोण से इस प्रकार के अगर निर्णय लेती है तो उसको राजनीतिक चश्मे से, सामाजिक चश्मे से देखने की आवश्यकता नहीं।
उधर डेंगू के प्रकोप से बचने के लिए स्वास्थ्य विभाग लगातार एक्शन मोड में काम कर रहा है, जिसके चलते जिला स्वास्थ्य महकमा ने स्कूलों के निरीक्षण के लिए टीम गठित की है, जो देहरादून के तमाम स्कूलों में जाकर परिसर में छात्रों को पूरी बाजू के यूनिफॉर्म्स में होना और कहीं भी पानी भरा ना होना, इसका निरीक्षण करेंगे।
इसके लिए देखिए, इसके लिए हमारे यहाँ पे ऑलरेडी पहले से ही टीम बनी हुई है, क्योंकि ये जब हमारी लास्ट टाइम में बैठक हुई थी डीएम मैडम के अध्यक्षता में, तो सीएम साहब के निर्देश के क्रम में हम लोगों ने जो है 4-5 टीमें बना के, जिसमें कि कहीं कहीं मैं खुद भी जाता हूँ और हमारे जो सर्वेलांस की मेरी जो टीम है आईडीएसपी की, एक टीम उनकी बना रखी है और एक हमारे मलेरिया अधिकारी के साथ में एक टीम है। तो इसके हम लोगों का ये उद्देश्य है उसमें कि स्कूलों में जाके उनको एक बच्चों को जो है जागृत करना है, जिससे कि वो अपने स्कूल में तो वो एक्टिविटीज़ करेंगे ही, घर में जाके भी वो अपने घर के आसपास में भी एक्टिविटीज़ करेंगे। और साथ में हम लोग ये भी देखेंगे कि स्कूल्स में फुल स्लीव के बच्चे जो है ड्रेस में आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। तो इस तरीके से अभी हेरिटेज में अब स्कूल्स वाले भी जो है खुद ही हमें कांटेक्ट कर रहे हैं कि जी आप हमारे यहाँ आइए, डेंगू के बारे में बताइए। तो हेरिटेज ने भी हमारी टीम को बुलाया था, तो मैंने अपनी टीम भेजी थी।
और रुक रहे एक छोटे से ब्रेक के लिए, फौरन लौट रहे हैं।
ओ पीछे देखो पीछे, न्यूए हमने पाछे करती आई है अब पहले की सरकार, कदे हमने बांट के कदे आपस में लड़वा के, पर जब तक हमने बीजेपी ते वोट दिया है ना, हम नॉन स्टॉप आगे बढ़ते गए हैं। स्पोर्ट्स में आ गए, स्टार्टअप में आ गए, खेती बाड़ी में आ गए, हर इंफ्रास्ट्रक्चर में आ गए। जब तक हमने अपनी बीजेपी पे इतना विश्वास है, ना कि इन परिवारवादियां की पिछड़ी हुई सोच पे। नॉन स्टॉप विकास, बीजेपी पे विश्वास।
ब्रेक के बाद स्वागत है, खबरों में आगे बढ़ेंगे। उधर आपको बता दें कि राजधानी देहरादून में मौसम का मिजाज बदला हुआ नजर आ रहा है। तेज हवाओं के साथ बारिश का सिलसिला शुरू हो गया है। प्रदेश के पहाड़ी जिलों में भी लगातार भारी बारिश हो रही है। वहीं भारी बारिश के चलते आम जीवन प्रभावित हो रहा है। वहीं मौसम विभाग ने Uttarakhand के पहाड़ी और मैदानी जिलों के लिए तेज बारिश का अलर्ट जारी किया है। उधर देवभूमि के मशहूर जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क में सैलानियों के लिए नया सर्किट शुरू किया जा रहा है। इसका मकसद सैलानियों को मशहूर प्रकृति प्रेमी और लेखक जिम कॉर्बेट की जिंदगी से रूबरू कराना है। देखिए रिपोर्ट।
Uttarakhand के मशहूर जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क में सैलानियों के लिए नया सर्किट शुरू किया जा रहा है। इसका मकसद सैलानियों को मशहूर प्रकृति प्रेमी और लेखक जिम कॉर्बेट की जिंदगी से रूबरू कराना है। नया सर्किट कॉर्बेट नेशनल पार्क के काला डूंगी में है। ये सैलानियों को जिम कॉर्बेट की किताबों में जिक्र की गई जगहों पर ले जाएगा।
ये टूरिज्म को कालाडूंगी में भी बढ़ावा देने के लिए एक नया जोन खोले जा रहा है। यहाँ पे ये कॉर्बेट हेरिटेज सफारी के नाम से खोल रहे हैं। तो इसमें ये है कि जो भी कॉर्बेट के बुक्स में मेंशन थे, जैसे कि उनका विंटर रेसिडेंस जो कालाडूंगी छोटी हल्द्वानी में है, उनके गांव, वहाँ के आयरन फाउंड्री और बौर नदी में जो जाते थे वो नहाने के लिए, या वहाँ पे चांदनी चौड़ या भूमिका चौड़ में जहाँ उन्होंने पवलगढ़, बैचलर ऑफ पवलगढ़ को मारा था, तो ये सारा इनका जो बुक्स में जो मेंशन्ड है उसको एक लेके एक पूरा ही हेरिटेज सर्किट बनाया है, जो टोटल 45 किलोमीटर का सर्किट रहेगा।
कॉर्बेट हेरिटेज सफारी की कोशिश सैलानियों को उस रोमांच का एहसास कराना है जो जिम कॉर्बेट के समय थी। आसपास के लोगों ने इस पहल का स्वागत किया है। उनका कहना है कि इससे सैलानियों को अनूठा अनुभव होगा और उनके लिए रोजगार के नए मौके पैदा होंगे।
तो ये जो जोन खुला है कॉर्बेट हेरिटेज सफारी, इसको नाम दिया गया है। 2001 में इको पर्यटन यहाँ पर शुरू हुआ, तो इको पर्यटन के तहत वन विभाग के द्वारा यह जोन यहाँ पर खोला जा रहा है। तो ये अपने आप में यूनिक सा जोन है। इसमें जो है जिम कॉर्बेट की जो कहानियाँ हैं, जो जिम कॉर्बेट अपनी किताबों में लिखा हुआ है, चाहे जंगल लोर पढ़ लें या माई इंडिया पढ़ लें या मैन ईटर्स ऑफ कुमाऊं पढ़ें, उसमें बहुत सारी कहानियाँ लिखी हुई हैं यहाँ के जंगलों की। तो रियल जो जिम कॉर्बेट की जो लेगेसी है और जिम कॉर्बेट की जो हिस्ट्री है, वो यहाँ पर्यटकों को जानने को मिलेगा और उसके साथ साथ स्थानीय लोगों को यहाँ पर रोजगार भी मिलेगा।
ब्रिटिश जिम कॉर्बेट को भारत में जंगली जानवरों के संरक्षण में अहम योगदान के लिए जाना जाता है। उनका जन्म 25 जुलाई 1875 को नैनीताल में हुआ था। कॉर्बेट नरभक्षी बाघों और तेंदुओं का शिकार में माहिर थे। हालांकि बाद में उन्होंने अपना जीवन जंगली जानवरों के संरक्षण और सुरक्षा के लिए समर्पित कर दिया। उनकी लिखी किताबें भी मशहूर हैं, जिनमें जिम कॉर्बेट के जंगल में अनुभवों और रोमांच के बारे में जानकारी मिलती है।
उधर आपको बता दें कि उधम सिंह नगर में नर्स के साथ कथित रेप हत्या से लोगों में काफी गुस्सा है, जिसके चलते अब लोगों ने पीड़िता को इंसाफ दिलाने की मांग करते हुए रैली निकाली। देखिए रिपोर्ट।
8 अगस्त को बिलासपुर जो क्षेत्र है यूपी का, वहाँ पर एक महिला का शव बरामद हुआ था, जिसकी आइडेंटिफिकेशन जब की गई बिलोंगिंग से तो ज्ञात हुआ कि ये उसी गुमशुदा महिला का शव है। जब हमारी टीम इसमें विवेचना में जुड़ी तो 14 अगस्त को जो मुख्य अभियुक्त है उसकी गिरफ्तारी की गई थी इसमें और उसे रिमांड लिया गया था माननीय न्यायालय से। इसके बाद एक हमारे जनपद में एक एसआईटी गठित की गई थी जो इसकी विवेचना कर रही थी। इसमें हमारे एसपी क्राइम थे, एसपी सिटी थे और मैं इसमें टीम प्रभारी के रूप में काम कर रही थी। इसमें हमारे द्वारा विस्तृत जांच की गई थी। जो भी कार्यस्थल था महिला का, उसके आसपास के जो लोग रहते हैं उनसे पूछताछ की गई थी, सीसीटीवी का अवलोकन किया गया और साथ ही साथ पूरा टेक्निकल सर्वेलेंस किया गया।
उधर आपको बता दें कि भाजपा सदस्यता अभियान की शुरुआत 3 सितंबर से Uttarakhand में हो चुकी है, जिसके चलते भाजपा प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट ने सदस्यता अभियान में और तेजी लाने के लिए पोस्टर लॉन्च किया है। और इस दौरान महेंद्र भट्ट ने कहा कि हर एक कार्यकर्ता से 7 दिन का समय अभियान को लेकर मांगा गया है। कार्यकर्ता इन 7 दिनों में हर घर जाकर पार्टी का पोस्टर देने के साथ ही स्टिकर लगाने का काम करेंगे।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का सदस्यता अभियान गति पकड़ चुका है। आज हमने प्रत्येक कार्यकर्ता से 7 दिनों का समय मांगा है। 7 दिन हर घर पर जाना है। पार्टी की गतिविधियों का पत्रक हमने आज लॉन्च किया है, वो देना है। जिस घर में जा रहे हैं वहाँ स्टिकर भी लगना है। और एक घर के अंदर अगर ऐसे मतदाता हैं जिन पे मोबाइल नहीं है तो ऑफलाइन मेंबरशिप भी हमारी यहाँ से प्रारंभ हो चुकी है कि पहाड़ी क्षेत्र है, पहाड़ी क्षेत्र में इस प्रकार की दिक्कतें रहती हैं। एक घर में 9 वोटर होंगे लेकिन मोबाइल 1 या 2 लोगों के पास ही होंगे। इसलिए Uttarakhand राज्य की दृष्टि से इसको आवश्यक हो गया था। उस दिशा में हमने अपनी संख्या हर व्यक्ति तक हम सदस्यता हमारी हम पहुंच सके, वो हमारी संस्था सदस्य बन सके, इसके कारण आज का ये लॉन्चिंग का कार्यक्रम था। और अभी तक हमने लगभग 2.5 लाख सदस्य हमारे बन चुके हैं और धीरे धीरे ये संख्या हमारी जो हमारी अपेक्षाएं हैं उससे ज़्यादा हम आगे बढ़ेंगे।
उधर आपको बता दें कि सोमवार को दिल्ली में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण की अध्यक्षता में जीएसटी परिषद की 54वीं बैठक हुई, जिसमें कि वित्त मंत्री प्रेमचंद अग्रवाल ने Uttarakhand के मुद्दों को उठाया और इस दौरान उन्होंने कहा कि हेलीकॉप्टर से धार्मिक यात्रा पर जीएसटी 18% से घटाकर 5% किया गया है।
जीएसटी की आज 54वीं काउंसिल की बैठक यहाँ पे हो रही है, मैं उसमें हूँ और मैं Uttarakhand के परिप्रेक्ष्य में एक जो बड़ा निर्णय हुआ वो मैं आपको बता रहा हूँ कि जो हेलीकॉप्टर सेवा हमारे यहाँ जैसे बद्रीनाथ, केदारनाथ या अन्य जो हमारे तीर्थ स्थल हैं या धार्मिक स्थल हैं या हमारे धाम जिनको हम बोलते हैं, उसके ऊपर जो जीएसटी है वो 5% का जो हमारा लाभ मान लिया गया है। और उम्मीद कर रहा हूँ कि वो जब नोटिफिकेशन जारी होगा तो हमारे जितने भी श्रद्धालु हैं आने वाले, क्योंकि हमारे आप जानते हैं चार धाम यात्रा में बहुत सारे लोग आते हैं, तो स्वाभाविक रूप से उनको एक इससे लाभ होगा। और हमारा जो मंतव्य है यानी Uttarakhand का या मेरा हमारा माननीय मुख्यमंत्री जी का, वो इसमें आज निर्णय हुआ है। दूसरा जो प्रमुख निर्णय जो मैं कह सकता हूँ वो जो हमारे यहाँ रिसर्च करने वाले लोग हैं, वो तीन उनकी जो कैटेगरी थी उन तीनों को हालांकि फिटमेंट को देने का निर्णय हुआ है।